दिल्ली सहारनपुर राश्ट्री राजमार्ग 709B के अक्षर धाम से इस्टन पेरिफरल जंक्षन तक 2820 करोड रुपे की लागत से बनने वाले 31.03 किलोमीटर लंबे आक्सिस कंच्रोल हाईवे का कार्यर राश्ट्री राजमार्ग प्राधिकरन द्वारा संपूर्ण गती से किया जा रहा है अक्षर धाम मंदिर से इस्टन पेरिफरल एक्सप्रेस वे के मावी कला जंक्षन तक का ये हाईवे भविश्य में दिल्ली मेरट एक्सप्रेस वे को दिल्ली देहरादून एक्सप्रेस वे एवं इस्टन पेरिफरल एक्सप्रेस वे से जोड़ेगा इस हाईवे गीता कॉलोनी सीलंपुर शास्त्री पार्क खजूरी खास बिहारिपुर वजीराबाद करावल नगत लोनी मंडोला मावी कला से होकर गुजरेगा ये एक छेल इन आक्सिस कंट्रोल हाईवे है जिस पर प्रवेश इवम निकास के लिए चेनेज साथ प्लस चार सो किल किलोमीटर शास्त्री पार्क 10 प्लस 900 किलोमीटर खजूरी खास 18 प्लस 800 किलोमीटर लोनी 22 प्लस 600 किलोमीटर आवास विकास परिशत पर इंटरचेंज का कार्य प्रगती पर है दिल्ली स्थित प्रथम चरण जिसकी कुल लंबाई 14.75 किलोमीटर है इसमें गीता कॉलोनी से खजूरी खास तक का हिस्सा एलेवेटिड बनाया जा रहा है इसके 256 पिलर में से 121 पिलर का कार्य पूर्ण हो चुका है इसी के साथ 33 लेन की दोनों साइट सर्विस रोड के साथ साथ पैदल यात्रियों एवं छोटे वाहनों के लिए 5 अंडरपास बनाये जा रहे हैं इस में 10 बड़े एवं 15 चोटे जंक्षन का विकास कार्य प्रगती पर है प्रथम चरण का कुल कार्य चालीस फीसदी पूरा किया जा चुका है उत्तर प्रदेश राज्य में योजना के द्वितिय चरण की लंबाई 16.57 किलो मीटर है इसमें पुलीस चौकी से मावी गाउं तक 12.20 किलो मीटर लंबाई का भाग एलिवेटिड है इस भाग में 3 अंडर पास का निर्मान किया जा रहा है साथ ही इसमें 5 बड़े जंक्षन वा 19 चोटे जंक्षन का विकास किया जा रहा है वाहनों के सुचारू संचालन और सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए इस पर के दोनों और सर्विस लेन बनाई जा रही है तेजी से चलने वाले वाहन सिर्फ मुख्य हाइवे पर चलेंगे जिससे ट्राफिक जाम और दुर्गटनाओं को कम किया जा सकेगा यातायात को नियंतरित करने के लिए तैयार की गई ये परियोजना इस तरहा की पहली महत्व संपूर्ण परियोजना है जिसमें 19.20 किलोमीटर एलेवेटेड रोड बनाई जा रही है ये परियोजना 48 फीसदी तक पूरी हो चुकी है दिल्ली से इस्टन पेरिफिरल जंक्षन तक का कार्य संपूर्ण रूप से मार्च दो हजार चौबीस में संभावित है धन्यवाद National Highway Authority of India, not just roads, building a nation.